तो गैस आज की इस वीडियो के अंतर हम बात करने वाले हैं YouTube Creators के confusion के ओपर जो की है bell icon से related कि कुछ channels पर हमें bell icon नहीं देखने को मिलता है कुछ channels ऐसे हैं जिनके ऊपर हमें comment box नहीं देखने को मिलता है कुछ ऐसे channel हैं जहां पर mini player work नहीं करता है कुछ ऐसे channel है जिन पर community tab नहीं है नहीं उनको मिलता है तो ऐसा क्यूं होता है कुछ channels पर मिलता है कुछ पर नहीं मिलता है ऐसा क्यूं होता है वैसे तो बहुत लोगों को पता है लेकिन जिनको नहीं पता है जो भी बंदे confused है ये वीडियो उनके लिए है, इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं, शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ, ठीक है, अब मैं आपको गईस बता देता हूँ, ऐसा क्यों होता है, और किन चैनल को ये सारे फीचर्स नहीं मिलते हैं, और किन चैनल को ये सारे फीचर्स मिले होते हैं, अब हमारे चैनल है, तो हमारे चैनल पर ये सारे फीचर्स हैं, आप मैं से बहुत ऐसे लोग हैं, जिनके मिनी प्लेयर वर्क नहीं कर रहा है, जिनके कमेंट बोक्स वर्क नहीं कर रहा है जिसका notification bell वर्क नहीं कर रही है, बहुत से ऐसी चीज़ें, तो ऐसा कहां होता है, कि इन चैनल पर ये चीज़ अविलेबल नहीं होती है, तो ये जो भी हमारे चैनल, kids से related, बच्चों से related content बनाते हैं, उनके चैनल पर ये सारे features जो हैं, वो काम नहीं करते हैं, YouTube की policy आई थी इ for kids content बना रहा है, बच्चों के लिए, चाहे वो education है, चाहे वो कुछ भी mental growth के लिए है, या खेलने खेलने वाला है, बच्चों से related जो भी चीज़ें बना रहे हैं, वहाँ पर comment box, बहल आइकन, ये सारी चीज़ें वहाँ पर नहीं मिलती हैं, तो confuse नहीं होना है, बहुत कमेंट से disabled हैं, तो वो kids वाले channels होते हैं, जिन पर ये सारे features जो हैं, काम नहीं करते हैं, अगर आप भी चाहते हो कि आपके channel पर सारे features वर्क करें, तो आपका channel kids के लिए नहीं होना चाहिए, और अगर आप kids के लिए मनाते हो, तो फिर आपको confuse नहीं होना है, तो आज की video में